ज्योतिष की दुनिया में आपका स्वागत है। यदि आप ज्योतिष सीखना चाहते हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और यदि आप चाहते हैं कि वीडियो अपलोड होते ही आपको सूचना मिल जाए तो अलार्म बटन को ऑन करें और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना न भूलें।
नमस्कार, मैं Alok Tiwari आपका अपने इस चैनल पर स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप लोग मेरे चैनल के माध्यम से ज्योतिष सीख भी रहे होंगे। यदि आप ज्योतिष में रुचि रखते हैं, ज्योतिष सीख रहे हैं, तो आपको पंचांग का भी ज्ञान होना चाहिए। आज इसी श्रृंखला में पंचांग के बारे में एक नया विषय लेकर के प्रस्तुत हुए हैं। तो आइए देखते हैं कि पंचांग के बारे में आज कौन सा विषय आपके सामने प्रस्तुत की जा रही है। प्रस्तुत है आज के वीडियो में चर्चा का विषय शुद्धा, क्षय एवं वृद्धि तिथियां। इस समय हमारे चैनल पर पंचांग की सीरीज में तिथियों की जानकारी प्रस्तुत की जा रही है। इसी श्रृंखला में आज हम जानेंगे कि शुद्धा, क्षय एवं वृद्धि तिथियां क्या होती हैं। लेकिन इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको एक सूचना देना चाहते हैं कि हमारा एक चैनल और भी है जिसका नाम है हिंदू तीर्थ स्थल। उस चैनल पर हिंदू, जैन, बौद्ध एवं सिख समुदाय के संपूर्ण तीर्थ स्थलों की जानकारी प्रस्तुत की जा रही है। यदि आप उन तीर्थ स्थलों की जानकारी निरंतर प्राप्त करना चाहते हैं तो उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। उस चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर उपलब्ध है। आइए इस वीडियो को अब प्रारंभ करते हैं। तिथियों में से कुछ तिथियां शुद्धा तिथि, कुछ क्षय तिथि एवं कुछ वृद्धि तिथि भी होती हैं। लेकिन ये कब, कैसे, किन स्थितियों में होती हैं, आप कैसे पहचानेंगे कि कौन सी तिथि शुद्धा है, कौन सा क्षय है और कौन सी वृद्धि तिथि है।
शुद्धा, क्षय एवं वृद्धि तिथियां। अब हम यह जानकारी प्राप्त करेंगे कि कौन सी तिथियां शुद्धा तिथि कहलाती हैं, क्षय तिथि किस तिथि को कहते हैं या वृद्धि तिथि किस तिथि को कहते हैं, इनका निर्धारण कैसे होता है। शुद्धा तिथियां, सबसे पहले हम शुद्धा तिथि के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। जिस तिथि में एक सूर्योदय हुआ हो वह तिथि शुद्धा तिथि कहलाती है। क्षय तिथि, जिस तिथि में सूर्योदय का अभाव हो अर्थात सूर्योदय न हुआ हो वह तिथि क्षय तिथि कहलाती है। वृद्धि तिथि, जिस तिथि में दो सूर्योदय हुए हों वह तिथि वृद्धि तिथि कहलाती है। कोई ऐसी तिथि जिसमें दो बार सूर्योदय हुआ हो वही वृद्धि तिथि कहलाती है। अब सीधी सी बात, एक दिन में दो सूर्योदय तो होगा नहीं। आज भी सूर्योदय हुआ, कल भी सूर्योदय हुआ, लेकिन आज के सूर्योदय में भी वही तिथि हो, कल के सूर्योदय में भी वही तिथि हो, यही वृद्धि तिथि कहलाती है।
शुद्धा तिथि समस्त शुभ एवं मांगलिक कार्यों के लिए उत्तम एवं प्रशस्त मानी गई है। शुद्धा तिथि में कोई भी शुभ एवं मांगलिक कार्य बड़े ही आराम से आप कर सकते हैं, क्योंकि समस्त शुभ एवं मांगलिक कार्यों के लिए शुद्धा तिथि उत्तम एवं प्रशस्त मानी गई है। क्षय एवं वृद्धि तिथि का त्याज्य माना गया है। किसी भी मांगलिक एवं शुभ कार्य के लिए क्षय एवं वृद्धि तिथि को उत्तम नहीं माना गया है, उसे त्याज्य माना गया है, उसे छोड़ देना चाहिए। पूजन एवं अन्य मांगलिक कर्मों में कर्म के समय उपलब्ध तिथि ही संकल्प में वाचन किया जाता है। यह भी ध्यान देने की बात है। पूजन एवं अन्य मांगलिक कर्मों में कर्म के समय उपलब्ध तिथि ही संकल्प में वाचन किया जाता है। इस बात को हम लगातार पढ़ते गए, शायद आपके समझ में न आ पाया हो, इसलिए हम इस पूरी बात को उदाहरण के साथ आपके सामने फिर से रख रहे हैं। शायद अब आपको पूरी तरह से समझ में आ जाएगा। शुद्धा तिथि, शुद्धा तिथि को हम उदाहरण के तौर पर रखें तो मान लीजिए रविवार का दिन है और रविवार को शाम को पाँच बजे चतुर्थी तिथि का प्रारंभ है और रविवार के बाद सोमवार को दोपहर के एक बजे तक चतुर्थी तिथि है, उसके बाद पंचमी तिथि का प्रारंभ है। अब यहां पर क्या हुआ कि रविवार को शाम को पांच बजे से ही चतुर्थी तिथि का प्रारंभ था, पूरी रात, सुबह और दोपहर के एक बजे तक चतुर्थी तिथि ही था। ऐसी स्थिति में जब सोमवार का सूर्योदय हुआ तो चतुर्थी तिथि में हुआ, इसलिए इसे शुद्धा तिथि कहा गया। अब क्षय तिथि की बात करें तो क्षय तिथि में भी हम इसी उदाहरण को आगे बढ़ाते हैं। अभी हम आपको उदाहरण में क्या दिए थे कि सोमवार को दोपहर के एक बजे तक चतुर्थी तिथि, उसके बाद पंचमी का प्रारंभ, और पंचमी तिथि दोपहर के एक बजे अर्थात सोमवार के दोपहर के एक बजे से प्रारंभ होकर के पूरा दिन रहा, रात के लगभग पांच बजे के आसपास, मान लीजिए पांच बजे ही, पांच बजे पंचमी तिथि समाप्त और सूर्योदय हुआ छह बजे। तो क्या हुआ, जब पांच बजे पंचमी तिथि समाप्त तो पांच बजे के बाद षष्ठमी तिथि, और मंगलवार का जो सूर्योदय हुआ वह षष्ठमी में हुआ। अब यहां पर गौर से समझिएगा, सोमवार का जो सूर्योदय था वह चतुर्थी में, मंगलवार का सूर्योदय षष्ठमी में, यहां पर पंचमी का लोप हो गया, पंचमी गायब हो गया। यही क्षय तिथि है क्योंकि इसे सूर्योदय नहीं मिला। अब वृद्धि तिथि, हम फिर से इसी उदाहरण को आगे बढ़ाते हैं कि सोमवार की रात को अर्थात मंगलवार वाली भोर को जब पांच बजे षष्ठमी प्रारंभ हो गया, और छह बजे सूर्योदय हुआ तो षष्ठमी का सूर्योदय हुआ, पूरा दिन चला, पूरी रात, और बुधवार को सुबह आठ बजे तक षष्ठमी तिथि है और सूर्योदय हो चुका है छह बजे। तो क्या हुआ, मंगलवार को भी सूर्योदय षष्ठमी तिथि में ही, बुधवार को भी सूर्योदय षष्ठमी तिथि में ही, क्योंकि षष्ठमी तिथि आठ बजे परिवर्तित हो रहा है, आठ बजे के बाद सप्तमी लग रहा है, तो षष्ठमी तिथि में दो दो दिन सूर्योदय मिल गया, वही वृद्धि तिथि है। पूजन एवं अन्य मांगलिक कर्मों में कर्म के समय उपलब्ध तिथि ही संकल्प में वाचन किया जाता है। यहां पर फिर से समझिएगा, फिर से हम पीछे चलते हैं। रविवार से हम उदाहरण लिए थे, बुधवार तक पहुंचे थे। रविवार के उदाहरण में क्या था कि सोमवार को सूर्योदय चतुर्थी के साथ प्रारंभ हुआ और एक बजे पंचमी लग गया। उस सोमवार को आप एक बजे के बाद, मान लीजिए दो बजे, सत्यनारायण का कथा प्रारंभ कर रहे हैं। सूर्योदय हुआ है चतुर्थी पर और एक बजे पंचमी लग रहा है और अगले दिन सूर्योदय षष्ठमी में हो रहा है, पंचमी का लोप भी हो रहा है। तो अब क्या होगा, सूर्योदय हुआ है चतुर्थी में, तो संकल्प में सूर्योदय के समय प्राप्त चतुर्थी को नहीं लिया जाएगा। एक बजे के बाद पंचमी प्रारंभ हो चुका है और आप दो बजे सत्यनारायण कथा प्रारंभ कर रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में आपको उस समय जो तिथि उपलब्ध है, अर्थात दो बजे, एक बजे तो पंचमी लग गया है, आप दो बजे सत्यनारायण कथा कर रहे हैं, तो उस समय संकल्प में आपको पंचमी ही बोलना होगा। अब इस वीडियो को हम यहीं तक विराम देते हैं। इसका शेष भाग अगले वीडियो पर प्रस्तुत किया जाएगा और उसमें तिथियों के प्रकार या तिथियों के संज्ञक की जानकारी लेकर के आपके सामने प्रस्तुत होंगे। मैं आशा करता हूं कि यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। यदि यह जानकारी आपको पसंद आई हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके अवश्य बताइएगा। साथ ही साथ इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाइए, जिससे कि तिथि के बारे में सभी लोग जानकारी प्राप्त कर सकें, क्योंकि इसमें बहुत से लोग असमंजस की स्थिति में रहते हैं, उनका असमंजस दूर हो सके। अब अंत में अपने चैनल के पुराने दर्शकों को धन्यवाद ज्ञापित करते हुए नए दर्शकों से अनुरोध करता हूं कि आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी का बटन भी ऑन कर लीजिए, जिससे कि जब भी हमारे चैनल पर इस तरह की ज्ञानवर्धक जानकारियां उपलब्ध कराई जाएं तो सबसे पहले वह जानकारी आपको ही प्राप्त हो। अब मुझे आज्ञा दीजिए, मिलते हैं अगले वीडियो पर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बम बम भोलेनाथ की जय, जय गुरुदेव।